Hello friends, welcome to my channel Info Plug. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ patanjali की दिव्य melanogrit. तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, हमारे इस चैनल पे आपको मिलती है आयुर्वेदिक से जुड़ी जानकारियाँ, चाहे वो health हो या skin हो, घरेलू उपचार, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगी इस दवाई के बारे में melanogrit, जिसका नाम है, कि उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, इसको कैसे यूज़ किया जाता है, इंग्रेडिएंट्स क्या डाले गए हैं, प्राइस क्या है, प्रिकॉशंस क्या ले सकते हैं और इसका एक्सपायरी टाइम पीरियड क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके benefits के बारे में। इसको क्यों यूज़ किया जाता है, क्या इसके फ़ायदे हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इंडिकेशंस में लिखा हुआ है ल्यूकोडर्मा, white spots on skin. तो इसका मतलब है कि ये हमारी त्वचा की सूजन और सफ़ेद धब्बों को कम करने में बहुत ही हेल्पफुल है। आप फ़ोटो में भी देख सकते हैं, हैंड्स की इसमें फ़ोटो है। इसमें इनको जो ये बीमारी है उस बीमारी को ठीक करने के लिए, स्पेशली इस बीमारी के लिए ही ये melanogrit बनाई गई है। बहुत से लोग होते हैं जिनको ये वाली बीमारी है और उसका इलाज वो कितना भी करा ले, एलोपैथी हो, होम्योपैथी हो, तो अगर जिन लोगों को वो सब यूज़ करने के बाद भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है तो मैं ज़रूर आपसे बोलूँगी कि आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए, इससे आपको ज़रूर आराम मिलेगा। ठीक है, तो ये स्पेशली इसी के लिए ही बनाई गई है। तो अब मैं बात करूँगी इसके यूज़ के बारे में कि इसको कैसे यूज़ करते हैं इस दवाई को। इस दवाई को यूज़ करने के लिए आपको दिन में दो बार खानी है। खाना खाने के बाद दो टैबलेट गुनगुने पानी के साथ लेनी है आपको ये। बाकी मैं आपको सलाह करूँगी कि आपको जब ये आप दवाई ख़रीदने जाएं ये वाली, तो आयुर्वेदिक चिकित्सक बैठे होते हैं patanjali के स्टोर पे, आप उनसे ज़रूर सलाह मशवरा करें कि इस दवाई को कितना लेना है, कैसे लेना है। डॉक्टर रिकमेंडेशन इज़ मस्ट, ज़रूर डॉक्टर की सलाह लीजिए हर चीज़ के लिए। दवाई जब भी आप ख़रीद रहे हैं, खुद से अगर आप लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, मैंने आपको बता दिया है। बाकी फिर भी डॉक्टर से ज़रूर पूछना चाहिए दवाई यूज़ करने से पहले। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं, अगर आपको फिर भी लगता है तो आप डॉक्टर से पूछ लीजिएगा, बाकी कोई साइड इफ़ेक्ट्स अब तक इसके नहीं हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसमें इंग्रेडिएंट्स क्या डाले गए हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ इंग्रेडिएंट्स इसमें। इसमें डाले गए हैं शोधित बकूची, खदीर, मंजिष्ठा, अमलतस, इस तरह के इसमें आयुर्वेदिक हर्ब्स।
अब हम बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। इसका प्राइस है rupees two hundred fifty five, दो सौ पचपन का इसका प्राइस है और इसके अंदर मिलेंगी आपको साठ गोलियाँ। तीन पत्ते मिलते हैं इसमें, हर एक पत्ते में बीस गोलियाँ हैं, तो कुल मिला के हो गई साठ गोलियाँ। अब जानते हैं इसका एक्सपायरी टाइम पीरियड क्या है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग है 2023 और एक्सपायरी डेट है 2023, वो सॉरी 26। तो लगभग तीन साल ये दवाई चल जाएगी आपकी। अगर आपकी दवाई ख़त्म नहीं हो पाती है, बच जाती है, तो आप इसको उठा के रख सकते हैं ताकि अगली बार अगर ज़रूरत पड़े तो आप इसको यूज़ कर पाएँ। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके प्रिकॉशंस के बारे में कि आप इसके साथ और क्या कर सकते हैं। अपने खान पान पे तो आपको ध्यान देना ही है, बाकी आपको health अपनी ठीक रखनी है। skin ये जो बीमारी है इसके लिए आपको तुलसी पत्ता ज़रूर खाना है डेली, कपाल भाती, अनुलोम विलोम रेगुलर करना है, रेगुलर, और जल्दी उससे आराम मिलेगा। ये चीज़ें बहुत मस्ट हैं। बाकी आप क्या कर सकते हैं, इसमें लेप भी होता है, वो आपको डॉक्टर ही बताएंगे जब आप ये दवाई ख़रीदने जाएंगे कि आपको वो चीज़ कैसे यूज़ करनी है या अभी आप यूज़ कर सकते हैं कि नहीं। तो आप patanjali के स्टोर में ज़रूर जाइए, दवाई जब ख़रीदे तो उनसे ज़रूर पूछिए कि किस तरीके से इस दवाई का यूज़ किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।